जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools. दोस्तों बात करते हैं crypto tax के बारे में। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण अपडेट crypto tax को लेकर जो अभी आ रहे हैं और बहुत सारे अपडेट आ रहे हैं कि Income Tax ने भी crypto tax को लेकर लोगों को नोटिस भेजना शुरू कर दिया है। इसकी क्या सच्चाई है और क्या वास्तव में Income Tax जो पुराने क्रिप्टो के ट्रांजैक्शन हैं उन पर नोटिस भेज रहा है और उन पर टैक्स किस लगे तरह से लगेगा, इसके बारे में बात करेंगे। साथ ही क्या टैक्स से बचा जा सकता है इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। Crypto tax कैसे लगेगा और अब आगे क्या करना है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या आपकी जो क्रिप्टो की होल्डिंग्स है वजीरएक्स, Binance या किसी भी दूसरे एक्सचेंज पर या फिर डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पर भी क्या उन पर भी टैक्स इंप्लीमेंट होता है या उनका आपको क्या करना है, इसके बारे में बात करेंगे। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल, क्या वास्तव में सरकार बेरोजगारी को बढ़ा रही है, इसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही उसके पास वाला बेल बटन भी प्रेस कर ले ताकि डेली बेसिस पर लेटेस्ट crypto currencies के अपडेट यहाँ पर हम आपको देते रहें। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं लेटेस्ट एंड सबसे महत्वपूर्ण अपडेट्स के बारे में crypto एंड crypto tax से रिलेटेड। तो दोस्तों सबसे पहले अगर यहां पर हम बात करें, पहला सवाल ये उठता है कि क्या भारत सरकार ने जो क्रिप्टो को लेकर टैक्स लॉ बनाया है उस पर जो कोर्ट है उसमें क्या चैलेंज किया जा सकता है। तो सवाल ये उठता है, can India's controversial new tax law be challenge in the court? Yes say crypto lawyers. तो दोस्तों यहां पर जब क्रिप्टो लॉयर्स से ये सवाल पूछा गया कि क्या इंडिया के जो कंट्रोवर्शियल न्यू टैक्स लॉ है crypto currencies को लेकर उसे कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है क्या, तो दोस्तों यहां पर वकीलों का जवाब है यस, कि यहां पर कोर्ट में इसे चैलेंज किया जा सकता है और अगर क्रिप्टो कम्युनिटी ऐसा करती है तो यहां पर उनके पास फेयर चांसेज होंगे कि खासतौर से जो 1% टीडीएस सरकार ने crypto tax को लेकर यहां पर लगाया है उसे रिड्यूस किया जा सके या उसे खत्म किया जा सके। The crypto tax law enforces thirty percent on the profit from crypto transactions. Effective April 1, trader will not be able to set off losses from other crypto transactions. Crypto gifts within a family would be exempt, but gift above 50,000 rupees यानी 660 dollar outside the family would be taxable once in the hands of the recipient. तो दोस्तों यहाँ पर मल्टीपल टैक्स crypto currencies पर लगा दिए हैं सरकार ने, लेकिन वकीलों का कहना यह है कि अगर क्रिप्टो कम्युनिटी यहाँ पर कोर्ट में चैलेंज करती है इस टैक्स को लेकर तो दोस्तों उसे यहाँ पर हटाया जा सकता है और क्रिप्टो जो कम्युनिटी है उसके पास फेयर इनफ चांसेज है कि इस टीडीएस को खासतौर से यहाँ पर हटाया जा सके। तो दोस्तों क्या कोई इस नियम को कोर्ट में लेकर जा रहा है, इस पर एक बड़ा सवाल उठता है। आपको पता ही होगा कि लगभग एक डेढ़ साल पहले सरकार ने किसानों के लिए एक कानून बनाया था, किसानों की जमीन के लिए एक कानून बनाया था। हालांकि सरकार बात कर रही थी कि ये किसानों के हित में बनाया गया है, लेकिन किसानों की कम्युनिटी इतनी ज़्यादा स्ट्रोंग थी कि विवश होकर सरकार को वो कानून वहां पर हटाना पड़ा। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या क्रिप्टो की कम्युनिटी इतनी ज़्यादा स्ट्रोंग है? हालांकि हम इस बारे में काम कर रहे हैं, लेकिन सवाल ये भी उठता है कि आखिर कौन कोर्ट में लेकर इस सबको लेकर जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी जो क्रिप्टो हमारी एक्सचेंजेज हैं वो शायद इस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं कि इस मुद्दे को लेकर कोर्ट में लेकर जाया जाए, क्योंकि बहुत सारी जो इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंजेज हैं खासतौर से उन पर जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो रिड्यूस हो गया है, खासतौर से 1% टीडीएस के लिए। Transactions volume plunge after crypto tax come into effect in India, जो अभी मैं यहां पर बात कर रहा था। मनी कंट्रोल का कहना है कि this new move on the crypto tax will be a major hurdle for the small investor, खासतौर से जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए ये एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम साबित होगा and is anticipated to drive the retail investors to the grey market. और जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए एक चैलेंज बन चुका है। खासतौर से दोस्तों आपको पता ही है कि जब कोरोना के टाइम पर और लॉकडाउन के टाइम पर जब भारत में बेरोजगारी की स्थिति काफ़ी नाजुक हो गई थी, उस समय पर जो क्रिप्टो ने इंडिया में बेरोजगारों का काफ़ी साथ दिया था, खासतौर से जिन लोगों की जॉब छूट गई थी उनका भी बहुत ज़्यादा टैक्स दिया था। तो ये बात तो साफ है कि सरकार जो ये सब कर रही है वो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है, बहुत ही खराब बात कर रही है। इस तरह के टैक्स नहीं लगाने चाहिए क्योंकि एक सहारा बन चुका था क्रिप्टो बहुत सारे उन नौजवानों के लिए, उन लोगों के लिए जिनके पास इनकम का कोई भी सोर्स नहीं था और ट्रेडिंग करके बहुत सारे लोगों ने इस साल क्रिप्टो में काफ़ी अच्छी अर्निंग करी थी। लेकिन दोस्तों सरकार यहाँ पर दो सवाल उत्पन्न होते हैं कि नंबर वन तो बेरोजगारी को लेकर कुछ इंडिया में कर ही नहीं रही है सरकार। बहुत सारे ऐसे गरीब लोग हैं जिन्हें एक तीन टाइम का खाना भी अच्छे से नहीं मिल पाता है, एक टाइम ही भरपेट खाना उन्हें यहाँ पर नहीं मिल पाता। बहुत सारे दूसरे ऐसे लोग हैं जो पाँच से दस हज़ार रुपये की ही नौकरी करने को विवश हैं और उसके बाद घर जाते हैं, बस डेली का उनका केवल खाने कमाने का ही खर्च चलता है। बाकी जितने भी युवा हैं वो मैक्सिमम बीस से तीस हज़ार रुपये की नौकरी करने के लिए विवश हैं और आज के टाइम में इतनी ज़्यादा महंगाई बढ़ चुकी है कि हम सभी जानते हैं। तो कुल मिलाकर सभी लोग गरीबी में जीने के लिए विवश हैं, केवल कुछ ही लोग हैं जो वास्तव में एक अच्छी अर्निंग कर रहे हैं और वहाँ पर दोस्तों उन लोगों का भला भी हो रही है। तो सवाल यहाँ पर यह उठता है कि क्या वास्तव में सरकार बेरोजगारी को बढ़ाना चाहती है जिससे इंडिया के युवा सरकार के नीचे दबे रहें और कुछ अलग ना कर पाएं ताकि सरकार अपनी जो गद्दी है वो यहाँ पर बनाए रखे। ये एक बहुत ही बड़ा सवाल उठता है। और बहुत सारे जो पॉलिटिशियंस हैं जब संसद में डिस्कशन हुए तो सवाल ये भी आया कि यूएसए में इतने परसेंट टैक्स लगता है, कनाडा में इतने परसेंट टैक्स लगता है, वहाँ पे कितना परसेंट टैक्स लगता है और इंडिया में जो थर्टी परसेंट टैक्स ही लगा रहे हैं वो बहुत कम है। इनका कहना यह है कि लेकिन क्या गवर्नमेंट को ये पता नहीं है कि यूएसए जैसी कंट्री में या कनाडा जैसी कंट्री में या ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, जापान जैसी कंट्री में टैक्स किस तरह से क्रिप्टो पर लगाया गया। चलिए यहाँ पर मैं आपको एक झलक दिखा देता हूँ। अगर आप दस हज़ार डॉलर यानी आठ लाख इंडियन रुपी तक की अर्निंग विदेशों में करते हैं क्रिप्टो से, केवल टेन परसेंट का टैक्स वहां पर लगता है, कोई किसी तरह का टीडीएस कुछ भी नहीं लगता। अगर आप चालीस हज़ार डॉलर तक की अर्निंग करते हैं यानी चार अट्ठे बत्तीस, दस हज़ार से चालीस हज़ार डॉलर तक की अर्निंग यानी दोस्तों आठ लाख से बत्तीस लाख रुपए तक की अर्निंग, सिर्फ बारह परसेंट का टैक्स वहां पर लगता है। अब आप सोचिए हम में से ज़्यादातर जो लोग हैं वो केवल दस परसेंट का टैक्स यहाँ पर देते और दस परसेंट का टैक्स देना किसी को भी मुश्किल नहीं होता। लोग कमाते भी रहते और सरकार को भी टैक्स मिलता रहता। बाईस परसेंट तक का जो टैक्स लगता है वहां पर वो लगता है कि जब आप नवासी हज़ार डॉलर तक की अर्निंग करते हैं। चौबीस परसेंट का टैक्स तब लगता है जब आप एक लाख सत्तर हज़ार डॉलर तक की अर्निंग करते हैं। बत्तीस परसेंट का टैक्स तब लगता है जब दो लाख पंद्रह हज़ार डॉलर तक की अर्निंग करते हैं। पैंतीस परसेंट का टैक्स तब लगता है जब पाँच लाख उनतालीस हज़ार डॉलर तक की अर्निंग करते हैं और सैंतीस परसेंट का मैक्सिमम टैक्स तब लगता है जब आप पाँच लाख उनतालीस हज़ार डॉलर यानी दोस्तों चार करोड़ रुपए से भी ज़्यादा की अर्निंग एक साल के अंदर यहां पर कर लेते हैं। तो दोस्तों कितना अच्छा टैक्स स्ट्रक्चर यहाँ पर, यही बात है, यही कारण है कि हमारे देश के जो युवा हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो जानते हैं कि इंडिया में स्थिति कितनी ज़्यादा खराब है, जो बिजनेसमैन हैं जिनके पास वास्तव में पैसा है, उनमें से एक भी आदमी को आप ऐसा नहीं देखेंगे जिनका बच्चा ट्वेल्थ के बाद इंडिया में पढ़ाई कर रहा हो। सब अपनों को विदेश भेज देते हैं, वहीं पर जॉब करवाना चाहते हैं, क्योंकि वहां पर सरकार इतनी ज़्यादा सजग है, लोगों को इतनी अच्छी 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 फैसिलिटीज देती है। अगर टैक्स लगाती है तो उस हिसाब से लगाती है कि हाँ महंगाई का क्या दौर है और उस महंगाई के दौर में आदमी कहां तक जा सकता है, कितनी इनकम पर कितना टैक्स लगाना चाहिए। लेकिन इनकम में इन, इंडिया में क्या कर दिया, दस रुपए भी अगर आप लगाएंगे तो थर्टी परसेंट टैक्स देंगे, क्रिप्टो में नहीं लगाएंगे तो आपको लॉस होगा, वो आपका लॉस, प्रॉफिट होगा तो वो सरकार का प्रॉफिट। अब आप सोचिए कितनी गंदी, इस, इससे ज़्यादा खराब हालत किसी कंट्रीज की और क्या हो सकती है। दोस्तों मैं तो अब यही बोलूंगा, आप क्या बोलेंगे उसके बारे में बोलना थोड़ा सा मुश्किल है। अब सवाल ये उठता है कि जो Income Tax Notice भेज रहा है इनकम टैक्स बहुत सारे लोगों को, जो न्यूज इस समय पर चल रहा है वो क्या है। न्यूज ये चल रहा है कि high value crypto transactions about 700 investors, लगभग 700 ऐसी ट्रांजैक्शंस या 700 ऐसे इन्वेस्टर्स को इन्होंने कैच किया जिन्होंने पिछले सालों में, अब पिछले सालों में कब आता है, ये पिछले सालों में आता है सर, आता है। अब आप देखिए एक अप्रैल 2021 से थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 में जो ट्रांजैक्शंस हुए होंगे उनका इनकम टैक्स तो अब आप भरेंगे, दो, 2022 में भरेंगे। एक अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2021, यानी 31 मार्च 2021 से पहले के जो ट्रांजैक्शंस हैं, 31 मार्च 2021 के जो ट्रांजैक्शंस हैं वहीं तक सरकार अभी ट्रैक, ट्रैक कर सकती है। तो इन लोगों को बोल रही है कि अगर 40 जो, जो, जो ट्रांजैक्शंस हुए हैं उन पर टैक्स दो, 30% टैक्स दो, चलो पेनल्टी हम छोड़ सकते हैं, प्लस उस पर इंटरेस्ट दो। अब सवाल ये उठता है कि क्यों दो भैया, अभी तक आपने क्या क्रिप्टो पर कोई लॉ बनाया था, अभी तक आपने क्या ऐसा कोई नोटिस जारी किया था, अभी तक क्या इनकम टैक्स में आपने बॉक्स बनाया था जिसमें वो क्रिप्टो यूजर्स वहां पर कर सकें कि हमारा क्रिप्टो में इतना प्रॉफिट हुआ है। अब देखिए होगा कुछ नहीं, लोग आपको डरा रहे हैं कि ये टैक्स लगेगा इन 700 ट्रांजैक्शंस पर, ये रूल जो है कोर्ट में जाएगा, ये पूरे का पूरा मामला कोर्ट में जाएगा, पूरे का पूरा जो मामला कोर्ट में जाएगा उसके बाद यहाँ पर बहुत सारी चीजें हैं सरकार के खिलाफ जो सरकार ने अभी तक नहीं कर रखी थी। इन जो क्रिप्टो होल्डर्स हैं इन्हें अगर देना भी पड़ा तो वही टैक्स देना पड़ेगा जो इस पर उस समय पर अप्लाई होता, जो इनकम टैक्स भरते या तो वो टैक्स जो अभी दे रहे हैं वो ठीक है, सरकार ने अब खुलकर दो तो अब टैक्स ले लो, जो पुराने ट्रांजैक्शन अभी तक आपने नहीं बोला था तो नहीं टैक्स दे, टैक्स दे रहे थे, अब आपने बोल दे तो ठीक है टैक्स दे लो। अब दो हज़ार, अब एक अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2022 तक के जो ट्रांजैक्शन हुए हैं उन पर भी टैक्स लगेगा, लेकिन अभी जो 1 अप्रैल 2022 से 30% वाला टैक्स है वो नहीं लगना चाहिए, वो जो क्रिप्टो गेन है, जो कैपिटल गेन है वो वाला टैक्स लगना चाहिए, 15 से 20% के आसपास वो लगेगा इस फाइनेंशियल ईयर में। लेकिन फिर भी जो आपके ट्रांजैक्शंस हुई हैं इस लास्ट फाइनेंशियल ईयर में, मुझे लगता है कि आपको सीए के पास जाना चाहिए। साथ ही जो आपकी क्रिप्टो की होल्डिंग्स हैं वो किस तरह से दिखानी है उसका भी अपडेट आपको आपका सी ही, सी ही दे पाएगा। कहने का मतलब यह है कि ऐसी गलती ना करें कि 2021 में 1 अप्रैल 2021 से, अ, 31 मार्च 2022 तक की अगर आपकी क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस हुई हैं, अगर आपका उन, उन, आप उनका इनकम टैक्स फिल नहीं करेंगे तो उसमें आपको प्रॉब्लम जरूर आ सकती है। तो वो इनकम टैक्स आप यहाँ पर फिल कर दें।
ये इंडिया का यहाँ पर क्रिप्टो का नहीं, जो नॉर्मल टैक्स है वो है, उसके हिसाब से यहाँ पर अभी मेरे ख्याल से चीज़ें चलनी चाहिए। बाकी क्या होता है चलिए देख लेते हैं। तो दोस्तों ये तो क्रिप्टो का मामला हो गया। अब सवाल यही उठता है कि जो आपकी होल्डिंग्स है क्या उस पर भी crypto tax यहाँ पर लगेगा। देखिए इसको लेकर सरकार ने अभी तक कुछ भी कानून में क्लियर नहीं किया है, लेकिन फिर भी जो आपकी होल्डिंग्स है मेरे ख्याल से जो आपका दो हज़ार बाईस का इनकम टैक्स आप फिल करेंगे उसमें आप दिखा सकते हैं कि इतनी आपकी होल्डिंग्स है, ताकि वहाँ से आपका ट्रैक लगे। वैसे होल्डिंग में जब तक आप बैंक में अकाउंट में पैसा नहीं निकालेंगे और अंदर कोई ट्रांजेक्शन नहीं करेंगे तब तक उस पर टैक्स लगने का कोई सवाल तो पैदा नहीं होता है। अब सवाल ये उठता है कि क्रिप्टो में थोड़ा सा मुश्किल यहाँ पर जरूर हो गया है इनकम करना, ट्रेड करना, लेकिन होल्डिंग करके अगर आपने रखी है तो लॉन्ग टर्म में उसका प्रॉफिट भी आपको जरूर हो सकता है, तो मे बी आप होल्डिंग करके रख सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि अगर क्रिप्टो नहीं तो कौन सा ऐसा तरीका है जिससे आप एक ज़बरदस्त अर्निंग कर सकते हैं इस समय पर। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर कुछ स्क्रीनशॉट्स आप देख सकते हैं। मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स, बहुत सारे यूजर्स जिन्होंने इस सिस्टम के साथ काम करना शुरू करा था। ये जो सिस्टम है जिसके बारे में अब मैं आपको बता रहा हूँ ये क्रिप्टो से जुड़ा हुआ नहीं है। इंडियन रजिस्टर्ड एक फर्म है जिसमें आप एक ज़बरदस्त अर्निंग डेली बेसिस पर कर सकते हैं। ये पंद्रह दिन की अर्निंग है मेरे ही एक सब्सक्राइबर फॉलोअर की, जिन्होंने स्टार्टिंग में यहाँ पर लगभग पाँच छः महीने पहले काम शुरू करना शुरू किया था। पहले महीने की जो उनकी अर्निंग थी यहाँ से बीस से पच्चीस हज़ार रुपये थी, लेकिन और जोर शोर से उन्होंने काम करना शुरू करा। अब ये पंद्रह दिन की अर्निंग यहाँ पर आप देख सकते हैं छः लाख सत्तानवे हज़ार पाँच सौ, यानी एक महीने की अर्निंग लगभग लगभग यहाँ पर तेरह से चौदह लाख रुपए आप देख सकते हैं। इसी तरह से और बहुत सारे यूजर्स हैं, एक लाख तेरह हज़ार पाँच सौ ये एक महीने की अर्निंग है। इन्होंने चार पाँच महीने पहले ही काम करना शुरू करा था। तैंतीस हज़ार रुपये एक महीने की अर्निंग है, इन्होंने रिसेंटली काम करना शुरू करा है। और दोस्तों सत्तर हज़ार सात सौ यहाँ पर ये लगभग बीस दिन की अर्निंग है, इन्होंने भी कुछ दिन पहले यहाँ पर काम करना शुरू करा था। इसके इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं दो लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ बहत्तर रुपये बैंक में विड्रॉ किए गए, ये विड्रॉ करे गए थे दोस्तों यहाँ पर जून में। मतलब काफ़ी सारे ट्रांजेक्शन यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आज के टाइम में ऐसे वन थाउजेंड ऑफ यूजर्स या उससे भी ज़्यादा हैं जो डेली बेसिस पर इस प्लेटफॉर्म से एक बहुत ही बड़ी अर्निंग कर रहे हैं और डेली बेसिस पर मुझे स्क्रीनशॉट्स भेजते रहते हैं, जिन्होंने चार पाँच छः महीने पहले इस प्लेटफॉर्म के साथ काम करना शुरू कर दिया था। ये एक बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है जो कि इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा रजिस्टर्ड है और इसके यूजर्स की संख्या बहुत ज़्यादा इस समय पर दस करोड़ से भी ज़्यादा यूजर्स यहाँ पर हैं। तो दोस्तों आपको भी इस प्लेटफॉर्म के साथ काम करके एक ज़बरदस्त अर्निंग अगर आपको करनी है तो मैं आपको बता दूं, इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में सबसे पहला लिंक मैंने दे दिया है। जो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में सबसे पहला लिंक है उस पर क्लिक करके Signup करें। Signup करने के बाद KYC कंप्लीट करें, क्योंकि इस सिस्टम के साथ KYC कंप्लीट करना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे पहला लिंक है उस पर Signup करें। Signup करने के बाद KYC कंप्लीट कर लें। KYC कंप्लीट करते ही कंपनी की तरफ से आपको फोन आ जाएगा और कंपनी पूरा प्रोसीजर आपको बता देगी कि कैसे यहाँ पर लाखों रुपए महीने की अर्निंग आप डेली बेसिस पर कर सकते हैं बिना कुछ काम किए, घर से काम करके या थोड़ा बहुत काम करके या बिना कुछ काम किए भी। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त ये प्लेटफॉर्म है और लॉन्ग टर्म में अनलिमिटेड टाइम के लिए आपको एक बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त अर्निंग दे सकता है। तो दोस्तों इस चीज़ पर आप जरूर काम कीजिएगा। Earn daily unlimited income Indian registered firm है और एक बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी आपके पास है। ऐसी अपॉर्चुनिटी बार बार मिलती नहीं है, लिमिटेड टाइम अपॉर्चुनिटी है।
लिमिटेड टाइम के लिए ये जो वैकेंसीज आपके लिए आई हुई है, इनका फ़ायदा उठाकर आप यहाँ से एक ज़बरदस्त अर्निंग कर सकते हैं। तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में सबसे पहला जो लिंक है उस पर क्लिक करें, क्लिक करके साइन अप करें। साइन अप करते समय आपको ध्यान रहे कि आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड पर जो डिटेल्स हैं वही डिटेल्स आप यहाँ पर डालें। अगर डिटेल्स वो सेम नहीं डालेंगे तो KYC में प्रॉब्लम होगी, KYC आपकी कंप्लीट नहीं होगी, या फिर आपको फिर से सही डिटेल्स डालने के बाद ही KYC कंप्लीट करनी होगी। तो शुरू में ही करेक्ट डिटेल्स डालें ताकि आपकी KYC यहाँ पर फटाफट कंप्लीट हो जाए। कंपनी फ़ोन करके आपको जानकारी देगी, उसके बाद आप यहाँ पर काम कर सकते हैं और एक जबरदस्त अर्निंग डेली बेसिस पर कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, ऑल the very best. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। लेटेस्ट क्रिप्टो अपडेट्स पाते रहने के लिए थैंक यू.